इसका दोस्तों मैं हूँ सुप्रेक रोसोई से आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने बाली हूँ मतन करी जो की बहुत ही कम टाइम में बन जाता है और बहुत टेस्ट फूल भी बनता है और अगर आपके पास टाइम नहीं है और कोई मेमान आ गए है तो जल्दी जल्दी चोटे चमज से हमें है कर रही हूं होदी कर रही हूँ चोटे चमज से और इसको अच्छे से हाथ में मीक्स कर लेंगे हात में मीक्स करने के fino घळक का पैस्ट बना लेंगे जो मीट को हम हल्दी और नमक एड़ करकर रखे थे उसको पैसर कुकर में डाल देंगे और इसमें करीबन आधा ग्लास पानी एड़ करेंगे और उसको अच्छे से बॉल होने के लिए हम गेस में चढ़ा लेंगे तीन सीटी आने तक हम चढ़ाएंगे ज्यादा सीटी नहीं लेगना चाहिए तब तक हम और मसाला रेडी करते हैं तो यहां मैंने मीडियम साइच के तीन प्याज बारी कट कर रखा हुआ है थोड़ा सा मोटा साइच का वहां यहां कुछ खाड़ी मसाला लिया हुआ है तो यहां काली मिर्च में ले हूँ और कु करेंगे तो अच्छे से हमारा पग गया है अब एक और यह लेते हैं कड़ाई में तील डालेगे करीबन चार चामत ज्यादा तेल एड़ नहीं करेंगे क्योंकि मॉटन में बहुत तील होता है इसलिए ज्यादा तील नहीं उच्रेंगे तो मसाला के लिए जितना चाहिए उ उसको भी हम डाल देंगे मैंने यह ढखकन थोड़ा सा सामने रखा हुआ है इसलिए क्योंकि चीटा पड़ता है तो इसलिए तो प्याच को हम अच्छे से चला लेंगे गोल्डन ब्राउन कलर जब तक ना हो जाए तब तक हम उसको भूनते रहेंगे यह दिखिए प्याच का कलर कितना अच्छा आ गया है तो जो हम पेस्ट बना के रखे थे अधरक लशुन और मिर्चा इसको हम डाल दिये अब यहां प कि कमाच लिए 여기서 कर रहे हैं चे अफसा अब यहां पर और यहां पर आदा चमच गरम मसाला अदा चमच मत अको अच्छे से इसको मेक्स कर लेंगे और इस तरह चलाते रहेंगे गेस का जो प्लियम को में नीम में रखके इस तरह से थोड़ा समय है यहां पर पानी यहां यहा तो यह दिखिए मसाला हमारा रेड़ी हो चुका है मैंने यह पर कम तेल एड़ किया था तो मसाला के हिसाब से ही एड़ किया हुआ था और जो हम मटन उबाल के रखेते हैं उसको हम डाल देंगे और अच्छे से मसाले के साथ मेक्स कर लेंगे गेस कब हाई फ्लेम में ही रखेंगे ताकि मटन का जो पानी है पूरा हमारा सूख जाना चाहिए तब जाके दुबारा हम पानी डालेंगे नहीं तो हमारा जो मटन का मेहक है तोड़ा कच्छापन का मेहक और अजीब सा मेहक आएगा इसलिए उसका पानी पूरा सूखना चाह तेल भी कितना छोड़ने लगा है देख रहे हैं अच्छे से मटन हमारा हो गया है ओए देखिए पानी पूरा सुखा हुआ है तो अब मटन का कलर भी बहुत अच्छा आ गया है तो इसमें अब हम पानी डालेंगे अपने ग्रेवी के हिसाब से मैंने यह एक ग्लस पानी एट क किजिएगा अगर आपको ज्यादा पानी एट करना है तो फार्जादा पानी एट किजिएगा है अक天 लिद्वे मारा जो मटन है बन के रेडी हो गया है और नमक हम अपने स्वाद के हिसाब से डाले हैं तो पहले से मटन में हम डाले थे तो इसलिए नहीं डाले हैं तो आप अपने हिसाब से और तोड़ा नमक भी एट कर सकते हैं पानी जितना डाले हैं तो उतना हिसाब से आप नमक भी एट कर सकते हैं तो देखिए हमारा मटन जो है बनके रेडी हो गया है और कितना अच्छा भी कलर भी आ गया है और टेस्टी भी हुआ है और कम टाइम में भी बन गया है तो अगर मेरी रेसिपी अगर अच्छी लेगी है तो घर में आप एक बार जरूर ट्राइ कर लिजिए और मुझे कमेंट